गर्मीतों में सकिन ओईली हो जाती है ऐसे यह लगता है जिसे चिपकु चिपकु सकिन हो गई है ऐसे में ये रेमेडी आपके बहुत कामा आएगी और इन्जिस तो आप खाते ही हैं उसके छिलके सुखा लिजे उसे थोड़े नीम के पत्तों के साथ, सूखी नीम के पत्तों के साथ पीश दीजे फिर इन दोनों के पाउडर में दो चमच चंदन पाउडर, दो चमच मुलतानी मिट्टी मिक्स करकर बात्रूम एक जार भर कर रख लीजे अब क्या करना है? थोड़े दिन तक लगातार इस मिक्स्चर को लेना है, उसमें एक चमच शहत, थोड़ा सा नीम्बू का जूस और गुलाब जल मिक्स करके पेस्ट बना लेना है चेहरे पर, नेक पर 15-20 मिनिट्स के लिए लगाना है, फेस वाश कर लेना है कुछ तिन ऐसा रोज करेंगे तो ओईली स्किन में फर्फ पड़ेगा आपकी स्किन फ्रेश और ग्लोइंग रहेगी किसी के साथ बिजनिस करना चाहते हैं, तो एक जैसी थिंकिंग होने से बहुत फाइदा मिलता है कौन से बिजनिस के लिए, कौन से नंबर्स का कॉम्बिनेशन सबसे ज़ादा फाइदे मन रहेगा, बेनिफिशल रहेगा, आईए जानते हैं नंबर्स टू, सेवन और नाइन, इन तीन नंबर्स के जो व्यक्ति हैं, अगर आपकी डेटव बर्ट का टोटल टू, सेवन या नाइन हैं, तो ऐसे लोग स्पिरिच्वल ग्रोध चाहते हैं इनकी इंट्यूटिव पावर बहुत स्ट्रॉंग होती है, ये डेडिकेट़ होते हैं, सपोर्टव होते हैं, पेशिंट होते हैं, और मॉडिस्ट विनामर भी होते हैं दूसरों की सेवा और मदद करना इने बहुत पसंद है जगरे सुलजाने में माहर होते हैं पर साथ में डिपलोमाटिक और ओवर सेंसिटिव होते हैं अब आपको बताती हूं किछ और नमबर्स के बारे में अगर आपका डेटिव वर्थ का टोटल है 1, 3 या 5 तो इन तीनों नमबर्स के लोग जो हैं फन लविंग, खुश मिजाज, क्रियेटिव होते हैं नेचर लविंग, नए लोगों के साथ जुड़कर क्रियेटिव काम करना उन्हें बहुत पसंद है फ्रेंड्शिप को बहुत वाल्यू देते हैं और दूसरों को क्रियेटिवली अप्रोच करते हैं, क्रियेटिवली इंस्पायर करते हैं और साथ ही ओवर इमोशनल होते हैं अब आपको बताती हूँ, आपकी डेटिव वर्थ का टोटल अगर 4, 6 या 8 है तो इन तीनों नंबर्स के लोग जो हैं, Economic Security देने वाले होते हैं, यानि कि पैसों को संभाल कर रखते हैं Duty और Responsibility को वाल्यू देते हैं इन्हें Success, Money और Achievement की वाल्यू पता होती है तो इन पूरा इस चीजों को Achieve करने के लिए, Successful बनने के लिए ये अपना Best देते हैं पर साथ में ही मुफट और जिद्धी भी होते हैं और जैसा चाहते हैं वैसे ही काम करते हैं आज आपको Cisco Company की बात बताऊंगी Cisco जो है, वो San Francisco का Short Form है लोगों में Lines Electromagnet को Represent करती है और San Francisco के Golden Gate Bridge को Signify करती है लोगों में Use की गई ये जो Lines, ये जो Thick Lines आपको दिख रही है ये Thick Lines उस Bridge को Signify करती है तो लोगों में जब आप ये Thick Lines देखते हैं तो ये Company की Strength और बिना रुकी आगे बढ़ने की Ability को दर्शाता है किया गया, Blue Color, Company की Prosperity और Client की को हम ये बोल सकते है Importance देने की काबलियत को दिखाता है Red Color, Company अपने Client को Satisfy करती है उसके प्रती Passionate है, अपनी चीजों के प्रती जो बोलती है, जो कमिट करती है उसके लिए Stuburn है इस जिम्मेदारी को Show करता है तो अपनी Company के लोगों में इन Lines को, इन Colors को यूज करकर Client का भरोसा जीत सकते हैं